Hello everyone, आज का हमारा topic B A B S C second year advance calculus exercise 6.1। तो बात करेंगे आज क्वेश्चन नंबर 12 की। तो क्वेश्चन नंबर 12 हमारे पास let f of x y is equal to x square tan inverse y by x minus y square tan inverse x upon y if x y non zero. ठीक है जी, एक्स वाई नॉन जीरो मतलब ना तो एक्स जीरो है ना वाई जीरो है। ठीक है, if x y is equal to zero है तो उसका आंसर क्या है, जीरो के इक्वल है। यहाँ पे आइदर एक्स जीरो हो सकता है, आइदर वाई जीरो हो सकता है, या फिर दोनों के दोनों जीरो हो सकते हैं। ठीक है, where minus pi by two less than is equal to tan inverse x upon y less than is equal to pi by two, so that f of x y zero zero not equal to f y x zero zero. हाँ जी, ये हमें शो करना है कि दोनों इक्वल नहीं है जीरो जीरो पॉइंट पे। करते हैं शो। हेयर हमारे पास गिवन क्या है, f of x y function given है, x square tan inverse y by x minus y square tan inverse x upon y if x y not equal to zero. ठीक है जी, ये हमारे पास है। हम निकालते हैं इसका partial derivative with respect to x, f x with respect to x zero zero point पे, तो limit h tends to zero, x के अंदर चेंज है तो f of h comma zero minus के f of zero comma zero upon में एच, तो limit h tends to zero, तो ये बनेगा हमारे पास एफ ऑफ एच जीरो, तो जीरो है तो वैल्यू जीरो माइनस के जीरो अपॉन में h is equal to zero, f y zero zero. ठीक है जी, limit k tends to zero f of zero comma k minus के एफ जीरो जीरो अपॉन में के। ठीक है जी, जब एक, एक भी जीरो हमारे पास तो वैल्यू जीरो, तो limit k tends to zero तो जीरो माइनस जीरो अपॉन में के इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया। अब हमें निकालना है this f x y f y x, तो इसके अंदर क्या यूज होने वाला है, f x zero comma k f y और f y h comma zero. ठीक है जी, वो टर्म यूज होने वाली है, तो पहले हम उन टर्म्स को निकाल लेते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ एफ एक्स जीरो कॉमा के। ठीक है जी, एफ एक्स जीरो कॉमा के पर, तो ये हमारे पास बनेगा limit h tends to zero f of h comma k minus के एफ ऑफ जीरो कॉमा के अपॉन में एच। ठीक है, limit h tends to zero f of h comma k, यहाँ पुट करेंगे हम इसके अंदर, तो h square tan inverse k upon h minus k square tan inverse h upon k minus f of zero comma k, इसके लिए हमने भी निकाली थी जीरो के इक्वल अपॉन में एच। इतना काम हो गया, ठीक है जी। अब क्या करते हैं, इसको सेपरेट करते हैं, एच को इसके नीचे भी लिखेंगे, एच को इसके नीचे भी लिखेंगे, ठीक है जी। तो limit h tends to zero, इसके नीचे लिखेंगे तो यहाँ से एक एच कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बनेगा h tan inverse k by h minus limit h tends to zero, यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ से क्या बनेगा k square tan inverse h upon k और अपॉन में एच, ठीक है जी। इतना काम हमारे पास हो गया, ओके। तो limit h tends to zero, मैं यहाँ जीरो पुट कर दूँ, zero multiply something zero minus limit h tends to zero put करना है मुझे यहाँ पे, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे पास k square tan inverse h upon k, tan inverse this upon this, ठीक है जी। अब हम इसका यूज करने वाले हैं यहाँ पे, तो इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे एच अपॉन के है तो एक के यहाँ से नीचे ले आऊँ, limit h tends to zero, तो के ऊपर बचेगा tan inverse h upon k upon h upon k, ठीक है। हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, हाँ जी लिख सकते हैं। तो यहाँ से जब इसके अंदर पुट करेंगे तो आएगा minus k into one, that is minus k के इक्वल, ठीक है जी। इसका वैल्यू वन के इक्वल होती है। तो ये हमारे पास आ गया एफ एक्स जीरो कोमा के, ठीक है जी। और f x zero zero value zero है, f y zero zero value zero है, ठीक है। अब हम निकालेंगे f y h comma zero, ठीक है जी। तो limit k tends to zero f of h comma k minus k f of zero zero upon k, limit k tends to zero f of h comma k, तो h square tan inverse k upon h minus k k square tangent inverse h upon k minus f zero zero की वैल्यू, एक सेकेंड यहाँ पे जीरो जीरो नहीं एच जीरो आएगा सॉरी, ठीक है, अपॉन में हमारे पास के, ठीक है जी। इतना काम हो गया, okay. Now limit k tends to zero, k को इसके नीचे भी लिखेंगे, इसके नीचे भी लिखेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पे लिखते हैं तो ये बनेगा हमारे पास h square tangent inverse k by h upon k minus limit k tends to zero, एक के से एक के कैंसिल आउट हो जाएगा, k into tan inverse h upon k, ठीक है जी, ओके। तो अब यहाँ से हमारे पास एक एच को मैं इसके नीचे ले आऊँ, ठीक है, limit k tends to zero h tan inverse k upon h और अपॉन में के अपॉन एच, ये मैंने कर दिया यहाँ पे, और limit k tends to zero, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे पास k into tan inverse h upon k है और tan inverse h upon k यानी ये वाली वैल्यू हमारे पास माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लाई करती है, ठीक है जी। और पाई बाई टू भी हो सकती है, जब पाई बाई टू पे जाएगी तो, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, नॉट डिफाइंड बन जाएगा। हाँ जी, नॉट डिफाइंड साइन नाइन्टी, हाँ one by zero not defined हो जाएगा हमारे पास। तो हम क्या करते हैं, इसको जो के है इसको हम नीचे लिख देता हूँ इसके tan inverse h upon k upon one upon k, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है जी, ओके। तो अब यहाँ से हमें निकालनी है वैल्यू इसकी, तो ये वैल्यू तो हमारे पास हो जाएगी एच के इक्वल, क्योंकि एच इंटू वन तो, तो बन जाएगा हमारे पास एच इंटू वन माइनस का limit k tends to zero है, ठीक है जी। अब यहाँ पुट करते हैं तो ये बनेगा हमारे पास one by zero not defined, यहाँ पर भी के जीरो है तो नॉट डिफाइंड बन जाएगा, हाँ जी नॉट डिफाइंड बन जाएगा। तो यहाँ पे लगाएंगे हम एल हॉस्पिटल रूल, ठीक है जी। तो एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करेंगे यहाँ पे, तो limit k tends to zero और टेन इनवर्स का डेरिवेटिव हमारे पास हो जाएगा one upon one plus h square upon k square और एच अपॉन के का derivative with respect to k, तो ये बनेगा माइनस का एच अपॉन के स्क्वायर, हाँ जी, अपॉन में वन बाई के है तो माइनस का वन बाई के स्क्वायर, ठीक है जी, ये बन जाएगा। जो हमने कल क्वेश्चन किया था इलेवंथ क्वेश्चन, तो उसके अंदर वहाँ पे एक मिसप्रिंटिंग थी छोटी सी, ठीक है, जिसकी वैल्यू हमने माइनस के लिखी थी, और मिसप्रिंटिंग यहाँ पे ये थी कि टेन का डेरिवेटिव तो हमारे पास ये है, ठीक है, तो जो कोट का डेरिवेटिव होगा उसमें यहाँ पे नेगेटिव साइन आ जाएगा, ठीक है, तो नेगेटिव साइन लगा लेना, बस क्वेश्चन अपना ठीक था सारा। तो अब बात करते हैं इसके बाद यहाँ से वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एच के इक्वल, ठीक है जी। तो मैं यहाँ से चलो इसको इरेज कर देता हूँ, या फिर इसके लिए माइनस के के इक्वल आ गई है f x zero comma k की वैल्यू, तो मैं इसको लिख देता हूँ ऊपर, इसकी वैल्यू माइनस के, इसका हमें काम है। तो ये वैल्यू अब इसके बाद स्टेप लिखता हूँ मैं यहाँ पे, तो ये बनेगा हमारे पास एच माइनस का limit k tends to zero और यहाँ पे लिख देता हूँ यूजिंग एल हॉस्पिटल रूल, ठीक है, एल हॉस्पिटल रूल या एल हॉस्पिटल रूल। तो एच माइनस का limit k tends to zero, अब यहाँ से इसका एलसीएम लेंगे तो के स्क्वायर एलसीएम आएगा, तो के स्क्वायर प्लस के एच स्क्वायर ये बनेगा हमारे पास one by k square plus h square, ठीक है जी। फिर उस के स्क्वायर को ऊपर लेके जाएंगे तो उस के स्क्वायर से के स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर बनेगा अब हमारे पास माइनस का एच, तो माइनस का एच आ जाएगा, ठीक है। और जो नीचे वाला के स्क्वायर है, नीचे वाला के स्क्वायर है, ये जाएगा यहाँ पे, तो माइनस इसका था माइनस ये था, तो माइनस माइनस कट के कैंसिल आउट, तो ये बनेगा ऊपर एच टाइम के स्क्वायर। हाँ जी, ये हमारे पास बन गया। तो h माइनस के लिमिट पुट करेंगे के टेंड्स टू जीरो, तो के जीरो पुट करेंगे जीरो, तो नीचे बचेगा एच स्क्वायर, ऊपर जीरो, तो जीरो पॉइंट समथिंग जीरो, तो इसका आंसर आ गया एच के इक्वल, ठीक है जी। तो हमारे पास f y h comma zero की वैल्यू आ गई है एच के इक्वल, और एफ एक्स जीरो कॉमा के की वैल्यू आ गई है माइनस के के इक्वल, ठीक है। अब हम निकालते हैं दिस, ओके। तो ये आपने नोट कर लिया होगा, तो मैं इसको एफ वाई एच जीरो को लिख देता हूँ साइड में। ये हमारे पास वैल्यूज आ चुकी हैं, ठीक है। अब हम निकालते हैं एफ एक्स वाई, यानी वाई का derivative with respect to x, with respect to x है, तो यहाँ पे limit h tends to zero, y का डेरिवेटिव हो चुका है, तो f y h comma zero minus के f y zero comma zero upon h, limit h tends to zero, f y h comma zero, f y h comma zero की वैल्यू आई है एच के इक्वल माइनस के एफ वाई जीरो जीरो की वैल्यू मैंने निकाली थी जीरो के इक्वल अपॉन में एच, तो यहाँ से आंसर हमारे पास आ जाएगा वन के equal, h upon h cancel out हो गए one. F y x zero zero पे limit k tends to zero, x का derivative with respect to y, यानी एक्स का डेरिवेटिव हो चुका है, हमें वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है, तो ये हमारे पास जीरो कॉमा के माइनस के f x zero comma zero upon में के, limit k tends to zero, f x zero comma k की वैल्यू हमारे पास आई माइनस के के इक्वल, ठीक है जी, माइनस इसकी वैल्यू आई थी जीरो के इक्वल अपॉन के, तो ये आंसर आ जाएगा हमारे पास माइनस वन के इक्वल। ये आंसर वन है, ये आंसर माइनस वन है, तो therefore f x y zero zero पे not equal to f y x zero zero. ये हमें शो करना था और क्वेश्चन अपना कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 14, प्रूव और disprove f x y zero zero is equal to f y x zero zero where f x y is equal to x y if modulus y less than is equal to mod x और माइनस एक्स वाई है if mod y greater than mod x. हाँ जी, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है और जो क्वेश्चन नंबर 13 है वो क्वेश्चन 12 जैसा ही है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, वो आराम से कर सकते हो। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है, कोई पॉइंट समझ में नहीं आता है, तो आप मुझे Telegram group में या फिर WhatsApp Group में मैसेज करके पूछ सकते हो, ठीक है जी। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। हमें इसको प्रूव करना है या डिसप्रूव करना है कि ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है जी। ओके, तो सबसे पहले इसको देख लेते हैं यहाँ से mod y less than is equal to mod x है, ठीक है जी। अगर y की वैल्यू छोटी है, ठीक है, और x की वैल्यू बड़ी है तो हम फंक्शन ये यूज करेंगे। अगर x की वैल्यू छोटी है, ठीक है जी, x वैल्यू छोटी है, अगर मतलब x जीरो को टेंड करता है तो हम वैल्यू ये चूज करेंगे, अगर y जीरो को टेंड करता है तो हम वैल्यू ये चूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ है। तो एफ एक्स वाई हमारे पास गिवन है, ठीक है जी। तो इसी को आप चाहो तो इक्वेशन 1 लेट कर सकते हो। लीजिए मैं इसी को मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। एफ एक्स वाई हमारे पास है। तो अब निकालते हैं partial derivative f x zero zero पे। तो limit h tends to zero f of h comma zero minus के एफ ऑफ जीरो जीरो अपॉन में हमारे पास आएगा जी एच, ठीक है। तो limit h tends to zero, एक वैल्यू जीरो है, किसी में पुट कर दो zero zero upon h zero, f y zero zero पे, क्योंकि दोनों फंक्शन सेम है इसलिए मैं बोल रहा हूँ किसी में पुट कर दो, ठीक है जी। K tends to zero f of zero comma k minus k f zero zero upon k, दोनों, दोनों फंक्शन सेम है, ठीक है। तो limit k tends to zero, तो एफ जीरो के ये वैल्यू हमारे पास zero minus zero upon k that is zero के इक्वल, ठीक है। इतना काम हो गया। नाउ एफ एक्स निकालते हैं जीरो कोमा के पर, ठीक है। एफ एक्स निकालते हैं तो एक्स का कोएफिशिएंट जीरो रख, जीरो लिख दो, ठीक है जी। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, आपका कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अगर कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है, तो डायरेक्ट ये लिख के देख लो, f x y is equal to f y x is equal to, ठीक है जी। ये तो आप लिखना आता है आपको, ठीक है, तो आपको वहां से मिल जाएगा आंसर इसका। अदरवाइज आप इसको याद रख सकते हो कि एफ एक्स निकालना है मुझे, ठीक है, तो एक्स वाला कोएफिशिएंट जो लिख दो, बाकी जो वहां पे किया जाएगा। मैं आपको बस याद रखने की ट्रिक बता रहा हूँ और कुछ नहीं। limit यहाँ से हमारे पास h tends to zero, f of change किसमें, एच के अंदर, तो जीरो प्लस एच यानी एक्स वाले के अंदर, तो h comma k minus k f of zero comma k upon h, ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे हमें limit h tends to zero, अब यार बच्चों जो एच है वो जीरो को टेंड करता है, ठीक है, यानी एक्स के लिए जीरो, ठीक है जी, एक्स के लिए जीरो होगी तो एक्स के लिए जीरो यहाँ पुट करूँ, यहाँ पुट करूँ, चलो यहाँ पुट कर देता हूँ, एक्स के लिए जीरो, तो वाई के लिए कुछ भी पुट कर लो जीरो के अलावा, तो वैल्यू क्या रहने वाली है, ग्रेटर रहने वाली है, ठीक है जी, मॉडुलस है, तो हम वैल्यू ये चूज करेंगे यहाँ पे, तो माइनस का एच के माइनस एफ जीरो के की वैल्यू जीरो अपॉन में एच, तो यहाँ से जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस के के इक्वल, ठीक है।
फिर एफ आई निकालते हैं, एफ आई निकालेंगे तो जीरो, वाई वाला कोएफिशिएंट जीरो, यहाँ पे आ जाएगा एच, तो limit k tends to zero f of h comma k minus k f of h comma zero upon k. वही चीज़ हमारे पास अब के जीरो टेंड करता है, के जीरो टेंड करेगा, ये वाली बड़ी हो सकती है, कुछ भी पुट करोगे जीरो के अलावा तो माइनस वन प्लस वन, तो मॉडुलस एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव आती है, ठीक है जी। तो हम फंक्शन चूज करेंगे ये वाला, तो आ जाएगा हमारे पास limit k tends to zero x y minus k f h zero, f h zero पे वैल्यू जीरो है अपॉन में के। आई होप आपको समझ आया होगा कि फंक्शन हमें चूज कौन सा करना है, ठीक है जी। जो जीरो के जीरो है तो के जीरो हमारे पास यहाँ पे है, ठीक है, तो ये वाला चूज कर लेंगे। फिर एच जीरो था, जीरो छोटा है तो ये वाला चूज कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास ये बनेगा जी limit k tends to zero, मैंने यहाँ पे एक्स वाई लिख दिया, एक्स वाई की जगह पे आ जाएगा एच के, ठीक है। तो के से के कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बनेगा एच, तो आंसर है यहाँ से एच के इक्वल, ठीक है। इतना काम हो गया हमारे पास। देखो ध्यान से, माइनस के और एच, यही हमारा पिछले क्वेश्चन के अंदर आया था, यही हमारा उससे पिछले क्वेश्चन के अंदर आया था, ठीक है। तो यहाँ से देखिए क्या लग रहा है आइडिया कि ये फंक्शन क्या होंगे, प्रूव होंगे या डिसप्रूव होगा। तो फंक्शन क्या होगा जी, डिसप्रूव होगा, क्योंकि हमने अभी तो क्वेश्चन किया है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास एफ वाई एच जीरो की वैल्यू आ गई है और f x zero comma k की वैल्यू आ गई है, ठीक है जी। और इनकी वैल्यू तो हमारे पास जीरो जीरो ही है। निकाल देते हैं इसको भी, f x y zero zero पे, तो limit वाई का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में h tends to zero f y हमारे पास h comma zero minus k f y zero zero upon में h, limit h tends to zero f y h comma zero, f h comma zero की वैल्यू है एच के इक्वल माइनस के zero upon h, answer one. F y x zero zero पे limit k tends to zero, ठीक है जी। एक्स का डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में, यानी एक्स का डेरिवेटिव हो चुका है, वाई के रिस्पेक्ट में करना है तो जीरो कॉमा के माइनस के f y zero zero upon में k, limit k tends to zero f x zero k की वैल्यू हमारे पास है माइनस के के इक्वल माइनस जीरो अपॉन के, तो यहाँ से इसको सोल्व करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस वन के इक्वल। तो देयरफॉर इसको आप चाहो तो इक्वेशन टू मान लेते हैं, इसको टू थ्री मान लेते हैं, ठीक है, आपकी चॉइस है, लेट करो या ना करो, हमें वैसे ही दिखाई दे रहा है कि ये दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है। तो therefore f x y zero zero पे not equal to f y x zero zero पे, लीजिए जी। तो हमने क्या कर दिया, इसको डिस्प्रूव कर दिया। ये कहता है जी इक्वल है, हमारा क्या आ गया नॉट इक्वल, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, Show that the function fxy is equal to xy into x square minus y square upon x square plus y square for xy non zero. ठीक है जी, जब x y zero zero है तो इसका वैल्यू क्या आती है फंक्शन की, जीरो के इक्वल आती है। ठीक है जी, does not satisfy the condition of Schwarz theorem, Schwarz theorem की कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता, and f x y zero zero पे not equal to f y x zero zero. हाँ जी, हमने श्वार्ट्ज थ्योरम का प्रूफ किया था, तो उसके अंदर क्या था कि f x f y f y x, f x f y f y x, ये क्या करते हैं जी, एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है जी, एग्जिस्ट करते हैं, और जो एफ एक्स वाई एक्स है ये कंटिन्यूअस भी है। ठीक है, ये तीनों एग्जिस्ट करते हैं और ये कंटिन्यूअस भी है। अगर ऐसा है तो then f x y exist करेगा। ये एग्जिस्ट करेगा किस प्रकार से कि ये दोनों एफ वाई एक्स और एफ एक्स वाई ये इक्वल हो जाते हैं। ठीक है जी, F Y x F x Y equal हो जाते हैं एक्स वाई पर। ठीक है, ये हमारे पास है श्वार्ट्ज थ्योरम। अब हमें इसके लिए काम करना है। ये कहता है कि ये कंडीशन नॉट इक्वल टू आती है, ठीक है, और does not satisfy the condition, satisfy नहीं करता, इट मीन्स हो सकता है ये फेल हो जाए, हो सकता है ये फेल ना हो। ठीक है जी, अगर ये फेल हो गए तो हमारा काम तो ऐसे ही हो गया। अब मान लेते हैं ये फेल नहीं हुए, ठीक है जी, ये एग्जिस्ट कर गए, ठीक है, एग्जिस्ट कर गए तो हम आएंगे फिर इसकी दूसरी कंडीशन पे, कंटिन्यूटी पे। तो इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे, अगर ये फंक्शन कंटिन्यूस हुआ तो फिर ये इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, अगर ये कंटिन्यूस नहीं हुआ तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। ठीक है जी, तो हम चेक करेंगे यहाँ पे, इसको निकालेंगे, ठीक है जी, और कंटिन्यूटी निकालेंगे इसकी, तो यहाँ पे कंटिन्यूटी इसकी फेल हो जाएगी। ठीक है, तो बात करते हैं इसकी सोल्व कैसे करना है, बिल्कुल आसान है, आसान क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको क्या बताया था, इसका प्रूफ बताया था। ठीक है जी, ताकि चीज़ें आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए, क्वेश्चन समझने में आपको आसानी रहे, हेल्प हो जाए। ठीक है, अगर आपने श्वार्ट्ज थ्योरम का प्रूफ नहीं देखा है तो पहले उस प्रूफ को देख लीजिए। ठीक है, तो यहां से बात करते हैं, सबसे पहले एफ एक्स निकाल लेते हैं जी जीरो जीरो पे। ठीक है, F x zero zero point पे, तो ये हमारे पास आएगा limit h tends to zero f of h zero minus के एफ जीरो जीरो अपॉन में h, limit h tends to zero f of h zero, यहाँ पे एच ये जीरो पुट करेंगे तो जीरो बन जाएगा, जीरो अपॉन एक्स स्क्वायर तो जीरो माइनस के जीरो जीरो वैल्यू जीरो के इक्वल है अपॉन एच, तो इसका आंसर आएगा जीरो के इक्वल। ठीक है जी, एफ वाई जीरो जीरो पे limit k tends to zero f of zero comma k minus के f of zero zero upon k, तो limit k tends to zero x के वैल्यू जीरो यानी आप पुट कर दो जीरो, खत्म सब कुछ, नीचे वाई स्क्वायर बचेगा, तो जीरो माइनस के जीरो अपॉन में के, तो ये वैल्यू भी क्या आ गई, जीरो के इक्वल आ गई। हाँ जी, एफ एक्स भी हमारे पास जीरो आ गया, एफ वाई भी हमारे पास जीरो आ गया। ठीक है, अब निकालते हैं f x zero comma k, limit h tends to zero, हाँ जी, f of h comma k minus k f of zero comma k upon में एच, ठीक है, ये हमारे पास है। Now limit h tends to zero f of h comma k इसके अंदर पुट कर देते हैं, तो h k h square minus k square upon h square plus k square minus f zero k, f zero के की वैल्यू जीरो के इक्वल और इसके अपॉन में जी एच, ठीक है, ये हमारे पास है। Now limit h tends to zero, इस एच से ये एच कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा k time h square minus k square upon h square plus k square, ठीक है, ये बन जाएगा हमारे पास। हाँ जी, ये एच यहाँ पे, तो ये एच से एक एच कैंसिल आउट हो जाएगा, तो k time h square minus k square, यहाँ पे के स्क्वायर आएगा, h square minus k square upon h square plus k square. हाँ जी, अब यहाँ पे मुझे एच के लिए जीरो पुट करने हैं, तो एच के लिए जीरो पुट करेंगे, यहाँ क्या बचेगा माइनस के क्यूब, एच के लिए जीरो पुट करेंगे यहाँ बचेगा के स्क्वायर, तो limit h tends to zero हमने यहाँ पे पुट कर दिया, तो चलिए मैं जीरो पुट कर देता हूँ, limit पुट करने के बाद जो बचेगा वो लिख देते हैं, तो माइनस के क्यूब अपॉन के स्क्वायर, तो आंसर है यहाँ से माइनस के के इक्वल, ठीक है। फिर निकालते हैं f y h comma zero पे, f y h comma zero निकालेंगे तो ये हमारे पास limit k tends to zero f of h comma k minus k f of h comma zero upon में के, तो limit k tends to zero f of h k की value h k into h square minus k square upon h square plus k square, ठीक है जी, और माइनस के जीरो अपॉन में के, ठीक है। अब देखो यहाँ से के से के कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, फिर यहाँ पे हमारे पास बचेगा this limit k tends to zero, तो h time h square minus k square upon h square plus k square, तो के के लिए जीरो पुट करेंगे यहाँ से, ये जीरो ये जीरो, तो बनेगा h cube upon h square that is h के इक्वल, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। ओके, ये आपने नोट कर लिया होगा, f x zero zero value zero है, f y zero zero value zero है। ये देखो ध्यान से, हमने भी जो क्वेश्चन किए हैं सभी के अंदर क्या दिखाई दे रहा है, माइनस के एच, माइनस के एच, माइनस के एच। देख लो क्वेश्चन सारे सिमिलर से क्वेश्चन है, सभी का आंसर ये भी, ये दिखाई दे रहा है मुझे, ठीक है जी। एफ एक्स निकालते हैं, एफ वाई निकालते हैं तो आंसर माइनस के और एच, माइनस के और एच, माइनस के और एच, यही आ रहा है, ठीक है। तो देख लो क्वेश्चन किस प्रकार से डिजाइन किए गए हैं। तो बात करते हैं यहाँ से एफ एक्स वाई की, जीरो जीरो पॉइंट पे, तो वाई का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में, limit h tends to zero f y h comma zero minus f y zero zero upon में h, limit h tends to zero f y h comma zero, f y h comma zero की वैल्यू आई जी एच के इक्वल, माइनस के इसकी वैल्यू जीरो थी अपॉन में एच, आंसर आ गया वन के इक्वल। एफ वाई एक्स, इसका आंसर अब आपको याद हो गया होगा क्या आने वाला है, minus one. Limit k tends to zero f of x zero comma k minus k f of x zero zero upon में के, तो इसका आंसर क्या आने वाला है, वन। कैसे आएगा देखो, k tends to zero f x zero comma k, f x zero comma k की वैल्यू कितनी है, माइनस के, तो वन ये है तो इसका माइनस वन बनेगा जीरो अपॉन के, तो आंसर आएगा जी माइनस वन के इक्वल, ठीक है। तो देयरफॉर यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो एफ ऑफ एक्स वाई है जीरो जीरो पे not equal to f y x zero zero. हाँ जी, इतना काम तो हमारे पास हो गया कि दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है, एक कंडीशन में सेटिस्फाई करा दी इसकी, ओके। तो अब यहाँ से इसकी बात करते हैं स्वार्ट्ज थ्योरम की, कि स्वार्ट्ज थ्योरम अप्लाई करनी है मुझे। तो इसके लिए मुझे क्या चाहिएगा, इसके लिए मुझे चाहिएगा जी एफ वाई एक्स, ठीक है, कि एफ वाई एक्स क्या होना चाहिए, कंटिन्यूस होना चाहिए। तो एफ वाई एक्स को निकालते हैं, उसको चेक करते हैं, जल्दी से इसको नोट कीजिए एक बार। Now f x x y पे, अब इसका डेरिवेटिव एक्स वाई पे निकालते हैं जनरल, ठीक है जी। तो एक्स वाई पे निकालेंगे तो इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्वोशेंट रूल अप्लाई कर देंगे यहाँ पे, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है जी। तो x square plus y square as it is, ठीक है। तो इसका डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, इसका डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे पार्शली, तो यहाँ से हमारे पास ये बनेगा, मैं इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दूं, ये बन जाएगा यहाँ से एक्स क्यूब वाई माइनस के एक्स वाई क्यूब, ठीक है, x y cube x cube y minus के एक्स वाई क्यूब, ठीक है। इसका डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में तो क्या बनेगा यहाँ से three x square y minus यहाँ से बनेगा वाई क्यूब माइनस, अब ये वाली as it is that is x cube y minus के x y cube as it is, और डेरिवेटिव करेंगे x square plus y square का दैट इज टू एक्स। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ से हमारे पास बनेगा थ्री, यानी एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर यहाँ पर है, अगर x square plus y square यहाँ से भी आ जाए तो हमारा काम हो जाएगा। ये एक्स क्यूब है, हम्म, ठीक है, बट यहाँ से x आएगा हमारे पास। चलिए कोई बात नहीं, निकाल के देख लेते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं। एक्स स्क्वायर की थ्री एक्स स्क्वायर वाई से, तो थ्री एक्स की फोर वाई माइनस का x square y cube plus three x square y cube minus y की power five minus two x four y minus minus plus two x square y cube upon में x square plus y square power two. ठीक है, इतना काम हो गया। अब यहाँ से कुछ कैंसिल आउट होता है तो कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ से हमारे पास कुछ भी कैंसिल आउट नहीं हो रहा। ठीक है, कोई बात नहीं। एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर फोर है कहीं पे, एक्स की पावर फोर वाई, तो थ्री एक्स की power four y minus two x की पावर फोर वाई, तो ये बनेगा एक्स की पावर फोर वाई। ठीक है, फिर x square y cube, x square y cube, तो ये बनेगा प्लस का two x square y cube. ठीक है, ओके। हम्म, इसके बाद हमारे पास ये टर्म हो गई, ये टर्म हो गई, ये हो गई और एक्स फोर वाई ये हो गई, तो बचा हमारे पास से माइनस वाई की power five plus x square y cube. एक सेकेंड देखो, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब हमारे पास ये था माइनस का, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब ये था हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास two x square y cube और two x square y cube यहाँ पर भी है, तो ये बन जाएगा four x square y cube upon में x square plus y square का स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास बनेगा यहाँ से। ठीक है जी, उसके बाद हमें चाहिएगा यहाँ से एफ आई एक्स निकालेंगे, इसका डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो मैं यहाँ से एफ आई एक्स की वैल्यू माइनस वन है, इसको मैं अलग से लिख देता हूँ, इसका हम यूज़ करने वाले हैं। तो अब हमारे पास एफ एक्स निकल चुका है, अब इसका डेरिवेटिव करना है मुझे वाई के रिस्पेक्ट में, तो f y x, x comma y is equal to, तो हमारे पास ये चीज़ बन चुकी है, इसका डेरिवेटिव करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो ये हमारे पास बन जाएगा जी, अगेन फिर से लगेगा यहाँ पे क्वोशेंट रूल, तो x square plus y square का स्क्वायर है तो इसका हमें फिर से स्क्वायर करना पड़ेगा। ठीक है, कर देते हैं, तो x square plus y square का स्क्वायर और इसका स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास हो गया। तो इसको हम कह सकते हैं कि मैं इसको एक्स की पावर फोर भी लिख सकता हूँ ना, x square plus y square की पावर फोर, वो लिख देंगे नेक्स्ट स्टेप के अंदर। तो अब हमारे पास x square plus y square का स्क्वायर एज इट इज, ठीक है, इसका derivative with respect to y, ठीक है, तो वाई के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे इसका तो ये बनेगा एक्स की पावर फोर, वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो बनेगा twelve x square y square minus के फाइव वाई की पावर फोर। ठीक है जी, फिर माइनस, अब ये वाला एज इट इज, तो इसके लिए मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से थोड़ा सा।
यानी अब हमारे पास न्यूमरेटर एज it is x की पावर फोर वाई प्लस के four x square y cube minus y की पावर फाइव, डेरिवेटिव ऑफ डेनोमिनेटर, तो इसका मुझे डेरिवेटिव करना है, इसका डेरिवेटिव करना है तो आएगा two into x square plus के वाई स्क्वायर इंटू वाई के रिस्पेक्ट में है तो टू वाई, ये हमारे पास बन जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से कुछ कैंसिल आउट होता है तो ठीक है, तो एक्स के प्लस वाई स्क्वायर यहाँ पे है, एक्स के प्लस वाई स्क्वायर यहाँ पे है, तो एक पावर तो कैंसिल आउट कर सकते हैं, हाँ जी, एक पावर कैंसिल आउट कर देंगे यहाँ से, तो यहाँ बचेगा हमारे पास पावर थ्री, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर, एक्स की पावर फोर प्लस के two x square y square minus five y की पावर फोर माइनस एक्स की पावर फोर, और इसको हम कर देता हूँ इरेज यहाँ से, y plus four x square y cube minus के वाई की पावर फाइव इंटू टू टू जा फोर वाई, अपॉन में बचेगा हमारे पास यहाँ पर पावर कितनी टोटल चार थी, तो एक पावर घट कैंसिल आउट हो गई है, तो बची कितनी एक्स के प्लस वाई स्क्वायर की पावर थ्री। ठीक है जी, इतना काम हो गया हमारे पास। ओके, तो अब यहाँ से हम क्या कॉमन निकाल सकते हैं, अभी कुछ कॉमन निकलता है यहाँ से? हम्म, नहीं, तो हम पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है, उसका देखते हैं क्या कॉमन निकलता है। एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की पावर सिक्स प्लस के ट्वेल्व एक्स की four y square minus five x square y की फोर, फिर प्लस वाई स्क्वायर के मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की four y square plus twelve x square y की फोर माइनस के फाइव, वाई की फोर थी, वाई की टू थी, वाई की सिक्स हो जाएगी। ठीक है, इनकी मल्टीप्लाई हो चुकी है माइनस फोर एक्स की पावर फाइव वाई की पावर फाइव, ठीक है जी, minus sixteen x square y की power four minus minus plus y की पावर सिक्स, अपॉन में हमारे पास x square plus y square की पावर थ्री, ये हमारे पास आ गया। ठीक है जी, एक बार इसको थोड़ा सा क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं, कहीं मिस्टेक ना हो जाए बाद में। तो x square plus y square का स्क्वायर हमारे पास ये चीज़ थी, ठीक है, एक बार कैंसिल आउट हो गया, x square plus y square बच गया, एक्स की पावर फोर प्लस दिस और दिस माइनस वाई की पावर फोर, ठीक है, माइनस दिस था हमारे पास, तो दो दूनी चार वाई हो गए, तो चार वाई हमारे पास है, ये हमारे पास माइनस, ठीक है जी, मल्टीप्लाई करेंगे एक्स की पावर सिक्स बन जाएगा, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर एक्स की पावर फोर, देखो एक्स स्क्वायर है तो ठीक है, ट्वेल्व एक्स की पावर फोर वाई स्क्वायर, फिर एक्स स्क्वायर का माइनस के five x square y four plus के एक्स की फोर वाई स्क्वायर प्लस के ट्वेल्व एक्स स्क्वायर वाई की पावर फोर माइनस के फाइव वाई की पावर सिक्स माइनस के फोर एक्स की पावर फाइव एक्स की पावर यहाँ फोर था, एक्स की पावर फोर थी यहाँ पे, तो एक्स की पावर फोर रहेगा, एक्स की पावर फोर और y की पावर टू हो जाएगा यहाँ से। देखो मिसप्रिंट यहाँ पे मिल गई मिसप्रिंटिंग, ठीक है जी। फोर एक्स की पावर फोर वाई की पावर टू प्लस, तो माइनस हो जाएगा तो फोर एक्स स्क्वेयर, चार चौक सोलह, एक्स स्क्वेयर वाई की power four, minus minus plus, यहाँ से इसकी मल्टीप्लाई कर दी मैंने फोर की नहीं की, तो आ जाएगा फोर वाई की पावर सिक्स, ठीक है। देख लिया हमें प्रिंटिंग मिल गई है, अदरवाइज फिर बाद में प्रॉब्लम आती है हमें। तो यहाँ तक हमारा काम हो गया। तो अब यहाँ से कुछ कैंसिल आउट होता है तो ठीक है, ओके, तो अच्छी बात है कैंसिल आउट होता है तो, अदरवाइज कुछ कैंसिल आउट होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, कोई नहीं, ये आपने नोट कर लिया होगा। X की पावर सिक्स, एक्स की फोर, वाई की पावर टू, एक्स की फोर है कहीं पे, एक्स की फोर वाई की पावर टू, ठीक है। थोड़ा करते हैं इसको सिंप्लीफाई। एक्स की पावर सिक्स ट्वेल्व, एक्स की फोर वाई की पावर टू, एक्स की फोर वाई की पावर टू हमारे पास यहाँ पे, तो ट्वेल्व और एक थर्टीन, तो ये भी टर्म हो जाएगी, ये भी हो जाएगी थर्टीन, एक्स की फोर वाई स्क्वायर और एक्स की फोर वाई स्क्वायर यहाँ पर है, ठीक है। तो twelve minus four eight, eight plus one nine, तो नाइन एक्स की फोर वाई की टू, ठीक है जी। फिर यहाँ पे एक्स की टू वाई की फोर, एक्स की टू वाई की फोर, एक्स की टू वाई की फोर, ठीक है। तो एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक्स की टू वाई की फोर, एक यहाँ पे हमारे पास एक्स की टू वाई की फोर, तो सात यहाँ से बच गया, ठीक है। और एक्स की टू वाई की फोर, तो सोलह सात माइनस का नौ, एक्स की टू वाई की फोर, ठीक है। अब बचा कौन हमारे पास, माइनस फाइव वाई की सिक्स प्लस फोर वाई की सिक्स, तो माइनस वाई की सिक्स अपॉन में x square plus y square की पावर थ्री, ठीक है जी। अब हम यहाँ पे बात करेंगे इसकी कंटिन्यूटी की, कि ये फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं है, ठीक है। अगर ये कंडीशन दे रखी है नॉट इक्वल टू है तो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होना चाहिए, कंटिन्यूस नहीं होना चाहिए मतलब यहाँ पे किसी न किसी पाथ पे फेल कर जाएगा, ठीक है जी। तो पुट करते हैं यहाँ पे, put y is equal to m x, तो y is equal to m x मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, ये हमारे पास है f of y x, x y पे, ठीक है जी। y is equal to m x put करेंगे यहाँ पे तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, y is equal to m x, ठीक है। तो ये बनेगा यहाँ से x की power six plus nine m x, तो x की पावर टू हो जाएगा, तो x की पावर फोर ये है, तो m स्क्वायर x की पावर सिक्स, ठीक है जी, ये बन जाएगा हमारे पास माइनस नाइन, वाई के प्लेस पे एम एक्स है तो एम एक्स यहाँ पे आएगा, तो m की पावर फोर, ठीक है, तो x की पावर फोर, x की पावर टू, x की पावर सिक्स माइनस m की पावर सिक्स और y की पावर y है तो x की पावर सिक्स, अपॉन में सेम यहाँ पे x square plus m time y की वैल्यू एम एक्स है तो एम का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर पावर थ्री, इतना काम हो गया। हाँ जी, तो अब यहाँ से x की पावर सिक्स, x की पावर सिक्स, x की पावर सिक्स, x की पावर सिक्स कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या बच जाएगा, one plus nine m square minus nine m की पावर फोर माइनस एम की पावर सिक्स अपॉन में। अब कैंसिल आउट करना है तो एम की पावर सिक्स नीचे भी चाहिए, तो एक्स स्क्वायर यहाँ से कॉमन निकालेंगे तो एक्स स्क्वायर की पावर कितनी है, थ्री है, तो एक्स स्क्वायर की पावर सिक्स बाहर आएगी, तो हम बचेगा क्या यहाँ से वन प्लस के एम स्क्वायर की पावर थ्री, ठीक है जी। तो अब यहाँ से ये हमारे पास डिपेंड करता है एम के ऊपर, ठीक है जी, कि एम की वैल्यू चेंज करेंगे तो इसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी, एम की वैल्यू वन रखूंगा तो इसकी वैल्यू कुछ आएगी, एम की वैल्यू टू रखूं तो इसकी वैल्यू कुछ और आएगी, ठीक है जी। तो यहाँ से जो वैल्यूज हैं वो वैल्यूज क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट आ गई। For different value of m it gives different value y x. For different values of m it gives different values for f y x, ठीक है जी। एफ वाई एक्स के लिए डिफरेंट वैल्यू देगा, तो यहाँ से हम कह सकते हैं सो इसके बाद हमारे पास एफ वाई एक्स जीरो जीरो पे है, ठीक है जी, उस पर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से तो फंक्शन हमारे पास क्या हो गया, नॉट कंटिन्यूस हो गया डिफरेंट वैल्यूज के लिए, ठीक है जी। तो एफ वाई एक्स हमारे पास अगर मैं जीरो जीरो पे बात करूं, बट ये हमारे पास क्या जी माइनस वन के इक्वल है, तो देयरफॉर यहाँ पे limit अप्लाई करता हूँ, limit x y tends to zero zero f y x x y is equal to minus one के इक्वल, ठीक है जी, ये हमारे पास आ गया। So f y x is not continuous, ठीक है जी। तो एफ वाई एक्स यहाँ पे क्या होगा जी, कंटिन्यूस नहीं हुआ, ठीक है। Similarly f y x is also not continuous, ठीक है, hence f x y zero zero not equal to f y x zero zero. हाँ जी, हमें बस इतना काम करना था और हमारा question complete. Question number sixteen, let f of x y is equal to x square y square cos 1 by x comma for x non-zero और for x is equal to 0 function की value 0. Show that first part f x y is equal to f y x for all x comma y के लिए, ठीक है जी। Second part neither f x y nor f y x, ठीक है, is continuous at x is equal to 0 if y non zero, ठीक है। Third part, both f x y and f y x are continuous at 0 0। यहाँ पे तीन पार्ट दिए गए हैं, वन बाय वन सोल्व करते हैं, ठीक है जी। तो फर्स्ट पार्ट लेके चलते हैं, f x y f y x for all x y के लिए, ठीक है जी, ये इक्वल आते हैं, ठीक है। तो इसको प्रूव करते हैं। सबसे पहले क्या लेके चलते हैं, यहाँ पे मान लेते हैं कि जो एक्स और वाई हैं ये दोनों के दोनों नॉन जीरो हैं, ठीक है जी। पहले हम ये केस प्रूव कर लेते हैं। तो यहाँ से निकालते हैं f x x comma y, तो फंक्शन का partial derivative with respect to x, तो हमारे पास क्या बनेगा, ठीक है जी। तो ये हमारे पास है, तो यहाँ पे लग जाएगा प्रोडक्ट रूल, वाई स्क्वायर तो कांस्टेंट है, ठीक है, वाई स्क्वायर ले लेता हूँ बाहर, एक्स स्क्वायर और कोस वन बाई एक्स में लगेगा प्रोडक्ट रूल, तो x square two x cos one by x plus x square cos का derivative minus sine one by x और वन बाई एक्स का डेरिवेटिव माइनस के वन बाई एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो y square two x cos one by x minus minus plus, ठीक है जी, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये बनेगा यहाँ से साइन वन बाई एक्स, ये आ गया हमारे पास f x x comma y, ठीक है। अब एफ, एफ एक्स हमारे पास आ गया, इसका वाई के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव कर दे, ठीक है। तो ये बन जाएगा हमारे पास f y x x comma y, तो वाई के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे, वाई यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, ठीक है जी, सिर्फ यहाँ प्रेजेंट है, तो ये बन जाएगा हमारे पास two y two x cos one by x plus sine one by x, और इसको हम लिख सकते हैं, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो four x y cos one by x plus two y sine one by x. F y x हमारे पास आ चुका है, इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर वन, राइट। अब बात करते हैं यहाँ से एफ वाई की, एफ वाई निकालते हैं, function derivative with respect to y, तो इसका वाई के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे तो सिर्फ हमारे पास वाई की टर्म ये है वाई स्क्वायर, ठीक है, बाकी क्या है मल्टीप्लाई में, तो इसका आंसर आएगा two y x square cos one by x, ठीक है। अब निकालते हैं यहाँ से एफ एक्स वाई, इसका derivative with respect to x, तो ये बनेगा हमारे पास एक्स स्क्वायर है कोस वन बाई एक्स, तो यहाँ लगेगा प्रोडक्ट रूल, तो टू वाई तो एज इट इज बाहर, प्रोडक्ट रूल लगेगा तो two x cos one by x, ठीक है, प्लस यहाँ से हमारे पास x square as it is, cos का derivative minus sine one by x, one by x का derivative minus one by x square, तो टू वाई के मल्टीप्लाई अंदर करेंगे तो four x y cos one by x, ठीक है। एक्स स्क्वायर से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, तो प्लस का two y sine one by x, इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर टू।
अब ये देख के बताओ क्या इक्वेशन वन और टू इक्वल है? हाँ जी, four x y cos one by x, four x y cos one by x plus two y sine one by x plus two y sine one by x, ठीक है। तो हम यहाँ से कह सकते हैं therefore from equation one and two f x y x comma y is equal to f y x x comma y equal है फोर एक्स वाई नॉन जीरो के लिए, ठीक है जी। एक्स नॉन जीरो है और वाई नॉन जीरो है, ठीक है जी। इसके लिए ये चीज़ इक्वल है, लेकिन ये तो कहता है कि फॉर ऑल एक्स वाई के लिए, ठीक है जी। तो अब हमें इसको जीरो जीरो पे चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो एफ एक्स वाई एक बार x comma zero, f x y एक बार zero comma y, f x y एक बार जीरो कोमा जीरो, इनकी वैल्यू चेक करते हैं, ठीक है जी। एफ एक्स वाई पर एक्स कोमा जीरो, वाई की वैल्यू जीरो पुट करनी है एफ एक्स वाई के अंदर, तो एफ एक्स वाई हमारे पास यहाँ प्रेजेंट है दिस, ये रहा। तो यहाँ पे वाई की वैल्यू जीरो पुट कर दो, तो वाई की वैल्यू जीरो पुट करेंगे ये जीरो हो जाएगा, वाई की वैल्यू जीरो पुट करेंगे ये जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू आ गई जीरो के इक्वल, ठीक है जी। फिर f x y zero comma y, x के प्लेस पे जीरो पुट कर दो, एक्स के प्लेस पे जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो बन जाएगा, ठीक है जी। और हमारे पास यहाँ से ये वैल्यू जब एक्स की वैल्यू जीरो है तो वैल्यू जीरो गिवन है, ठीक है जी। तो ये भी हमारे पास क्या बन गया, जीरो के इक्वल बन गया, ठीक है जी। फिर दूसरा f x y zero zero पे, जीरो जीरो पे वैल्यू क्या आएगी, एक्स वैल्यू जीरो खत्म, वाई के वैल्यू जीरो ये भी खत्म, तो आंसर क्या आएगा इसका, जीरो के इक्वल, ठीक है। एफ आई एक्स निकालते हैं एक्स कोमा जीरो पे, एफ वाई एक्स निकालते हैं जीरो कोमा वाई पे, एफ वाई एक्स निकालते हैं जीरो कोमा जीरो पे, तो ये वैल्यू भी हमारे पास क्या आने वाली है, ठीक है जी। ये वैल्यू भी आएगी जीरो के इक्वल, वही चीज़ है क्योंकि एफ एक्स वाई और एफ वाई एक्स दोनों इक्वल हैं, दोनों के अंदर पुट करेंगे ये चीज़ x comma zero, zero comma y, zero zero, value क्या आएगी जीरो जीरो। तो therefore f x y zero zero is equal to f y x zero zero, ये भी इक्वल हो गया, ठीक है जी। तो hence f x y x comma y equal to f y x x comma y for all x comma y के लिए, ठीक है जी। फॉर ऑल के लिए ये कंडीशन ट्रू हो गई, ठीक है। इतना काम हमारे पास हो गया, ओके जी। फर्स्ट पार्ट प्रूफ, ठीक है। अब यहां से कहते हैं second part, neither f x y nor f x y nor f y x is continuous at x is equal to zero if y non zero, ठीक है। Third part, both f x y and f y x are continuous at zero zero. तो मैं यहाँ से पहले थर्ड पार्ट कर लेता हूँ, ठीक है, इसके साथ ही थर्ड पार्ट हो जाएगा, फिर सेकंड पार्ट कर लेंगे हम। तो थर्ड पार्ट ये कहता है कि ये हमारे पास क्या है, कंटिन्यूअस है जीरो जीरो पे, ठीक है जी। तो जीरो जीरो पे हमने चेक किया यहाँ से फ्रॉम अबो, या इसको मान लेते हैं कि एफ वाई एक्स और इसको लिख देता हूँ मैं जीरो के इक्वल, इसको इक्वेशन नाम देता हूँ, कोई थर्ड इक्वेशन मान लेता हूँ। From equation 3 f x y zero zero f y x zero zero पे ये हमारे पास गिवन है, ठीक है। हमें निकालना है इसका limit, इसको चेक करना है कंटिन्यूटी इसकी, तो कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो limit x y zero zero पे f of x y check कर लो या वाई एक्स चेक कर लो, दोनों वैल्यू सेम है एक्स वाई पे, तो limit x comma y tends to zero zero और f x y, x y की वैल्यू क्या है, ये वैल्यू हमारे पास है जी four x y cos of one by x plus के two y sine of one by x, ठीक है, ये वैल्यू हमारे पास है। तो एक्स वाई जीरो जीरो पुट करेंगे तो ये वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, एक्स वैल्यू जीरो खत्म, वाई वैल्यू जीरो, ये भी जीरो बन जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास जीरो के इक्वल, ठीक है। तो सिमिलरली हम यहाँ से दूसरा भी निकाल सकते हैं, ओके। तो मैं यहाँ से इसको इरेज कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो ये वैल्यू है एफ आई एक्स की वही वैल्यू एफ एक्स वाई की है, वो मैंने वहाँ लिख दी है, तो इसको मैं यहाँ से इरेज कर देता हूँ। Similarly limit x y tends to zero zero, तो यहाँ से हमारे पास ये आ गया एफ एक्स वाई जीरो के इक्वल आ गया, तो इसको लिख देता हूँ पहले therefore limit x y tends to zero zero f of x y और एफ एक्स वाई जीरो जीरो पे दोनों इक्वल आ गए, ठीक है। तो इसके बाद ये स्टेप करना आपको, similarly limit f y x x comma y is equal to f y x zero zero, hence both f x y and f y x are continuous at zero zero पे। लीजिए जी थर्ड पार्ट भी हो गया, ठीक है। इसके बाद ये स्टेप लिखना है, इसके बाद फिर यहाँ से लिखना स्टार्ट कर देना आपको, ठीक है। सिमिलरली दिस, और ये हमारे पास थर्ड पार्ट हो गया, जल्दी से नोट कीजिए। सेकंड पार्ट की बात करते हैं। तो सेकंड पार्ट कहता है neither f x y nor f y x is continuous at x is equal to zero if y non zero, ठीक है, at x is equal to zero और वाई नॉन जीरो पे, तो limit x tends to zero f of x y x comma y, limit x tends to zero और f of x y x comma y की वैल्यू हमारे पास है जी four x y cos one by x, plus two y sine one by x, ये हमारे पास है, ठीक है। तो limit पुट करेंगे यहाँ पे जीरो, तो आएगा हमारे पास जीरो मल्टीप्लाई, यहाँ पे पुट करेंगे तो कोई वैल्यू आएगी, और रेंज कितनी होती है इसकी, माइनस वन सेवन के बीच में, ठीक है जी। Value lies between minus one and one, ठीक है, प्लस अब x के लिए जीरो है, y तो नॉन जीरो है, ठीक है जी, तो ये बनेगा हमारे पास टू वाई, और यहाँ पे जब इसको जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे नॉट डिफाइन नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, जो वैल्यू आएगी वो ऑसिलेट करेगी, ठीक है जी, क्योंकि इसकी रेंज कितनी होती है, माइनस वन सेवन के बीच में होती है, उससे बाहर तो जा नहीं सकता, ठीक है जी। तो यहाँ से value oscillate between minus one and one, ठीक है जी। तो यहाँ से जीरो आ जाएगा, यहाँ पे वैल्यू ऑसिलेट करती है, हमें चाहिए एक फाइनाइट वैल्यू, तो वैल्यू तो यहाँ से नहीं आई एक, ठीक है, एक फिक्स वैल्यू हमारे पास नहीं आई, डेफिनेट वैल्यू हमारे पास नहीं आई, ठीक है जी। तो यहाँ से कह सकते हैं कि limit x tends to zero f of x y x comma y does not exist, ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है जी, ये एग्जिस्ट नहीं करता है, तो देयरफॉर यहाँ से हम कह सकते हैं कि limit x tends to zero f of x y x comma y is not continuous. अब ये कंटिन्यूस नहीं है तो एफ एक्स वाई और एफ वाई एक्स दोनों इक्वल है, तो similarly limit x tends to zero f y x x comma y is not continuous, तो ये भी हमारे पास कंटिन्यूस नहीं आया, ठीक है जी। तो इसी के साथ अपनी एक्सरसाइज 6.1 कंप्लीट होती है और अपना 6 चैप्टर भी कंप्लीट होता है, ठीक है जी। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो अपने सभी फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करो और नीचे अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करो। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.